तो गैस यार एक बार जो है नीचे कमेंट करके जरूर बताना कि आपका भाई जो है इस देशी लुक के अंदर किस तरीके या दिखाई देरागर अच्छा लगता है तो आगे भी अपन जो है इस चीस कार्ड राये करेंगे बाकी जो है वादो नहीं अभी सरके उपर तो गैस गैस यार पेछली वीडियो के दर हमने जो है इस नॉमल पेपर का इस्तमाल करके एक सिंपल सी पतंग मनाई थी जो कि सच में काफी कमाल के तरीके से उड़ती थी और उस पतंग को जो है आप लोगों ने काफी ज्यादा पसंद किया और साथ यसाथ एक नई ख्वाईश भी रखी कि भाई ये बहुत बड़ी पतंग बनाओ और फिर उसी जो है हवा के अंदर उड़ा के दिखाओ तो गर पर ही अवे लेवल होने वाली चीजों से बनाते हैं एक बहुत बड़ी पतंग और फिर देखते हैं कि वो जो बड़ी पतंग होगी वो हवा में उड़ती है य तो यार इन सब चीजों की ज़रूरत पड़ेगी हमें एक पतंग बनाने के लिए यह सारी चीज़ें जो है घर के अंदर आसनी से अवेलेवन हो जाते हैं तो यह है नॉर्मल सी पन्नी जो कि मतलब कोई फंक्शन वगरा होते हैं उनके टेबल कप पर विछाई जाती है वो यह प्लास्टिक के पाइप क्योंकि यह काफी हलके होते हैं इसलिए हम इनका इस्तमाल करेंगे यह रहा एक काफी मजबूत धागा जिसका कि हम पतं को उड़ाने के लिए इस्तमाल करेंगे और यह तो चुनों सारी चीज़ें हो गई तो चुनों अब बनाते हैं फटाफट से काफी बड़ी बड़ी का अच्छा कि अच्छा करते हैं तो टेप खेंदर यह चीज सबसे बड़ी दिक्कत वाली होती है इसका जो लाज्ट वाला पॉइंट होता है वह नहीं मिल रहा होता है हमने क्या क्या च्छेचे फुट की पन्नी को इस रोल से काट लिया और इसे फैला दिया तो आप देख सकते हैं कि अभी यह जो पन्नी है काफी बड़ी हो गई है और हम इन दोनों पन्नियों वापस में जोइंट कर देंगे तो यह और भी ज्यादा बड़ी हो जाएगी और हमारे पतंग के लिए परफेक्ट साइज वाली बन जाएगी तो चलो इस टेप की मदद से ही से शिप्रा देते हैं आई मीनिन दोनों को वापस में जोइंट कर देते हैं कर देते हैं कर देते हैं कर देते हैं कि अच्छ तो यह तेयार है हमारी पतं तो जो लो अब जो है अपने खेतों के अंदर चलते हैं ताकि इसे उड़ा के इसका टेस्ट करते हैं वागी देखने में और सच में यह जो पतंगे काफी बड़ी दिखाई दे रही है और बहुत ही ज्यादा आस्टम दिखाई दे दे कि इसको सुन्भालना बहुत बहुत है काव से यहां तक लाने में जान निकल गए कई बहुत ज्यादा हवाँ टकना रही है और यहां पे हवाँ तोड़ी कम है लेकिन कि जाहां से घर से लिखा है वहाँ पर हवाँ तेज में बहुत तेज एक है कि अंत और ख झाल गया कई k audio गया हिद्ट ऑव रund यह करना कि पीज के अंडर स्टी जो पाइप रिचक न जाये और हमारी जो पतंग हें वो सच पे उड़ें तो चलो इसे एक बार ऐसी उड़ा के टेस्ट करते हैं कि इस तरीके से काम कर रही है या पिर क्या है तो आप देख सकते हैं कि जो हमारी पतंग है वह इस तरीके से तो काप अच्छे से उड़ रही है बस यह थोड़ी सी तिर्ची पता नहीं कुछ आज़ी अब सीची जारी है अब अब इस तो चलो इसके बड़ा दागा बांते हैं और फिर इसे उड़ाते हैं बड़ी पतंग है इसलिए जो है धील भी बड़ी रेनी पड़ेगी तभी यह जो पतंग है यह उड़तकी है और जाना दे और जाना दे अशन से प्ड़ी वाल ही वो और जी वो, कि से ञार उड़ीवाद का झाल प्सकी प्सकी अजया झाल जो इसुटी! झाल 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 कर दो कर दो लुट लुट गफ कर दो झाल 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 था दो लाईट गईस तो यार सचमे मज़ा अगया आप देख सकते कि पतंग बिलकुल मेरे सर के अपर है और जो मोसम है वो भी कितना सुहावना है और रस्ती पे जो मतलब जो बजन है वो भी सचमे काफी ज्यादा और पतंग है वो पतंग काफी यह दा हरी पे लिगें कि अच्छ के अंदर इसे उड़ा के मज़ा गया तो यह वीडियो अच्छ लिगी तो प्लीज यार वीडियो को लाइक कीजेगा और अगर अभी तक आपने चानल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज यार कर लेना शर्माना कैसा चोटे बाइक का चैनल है तो आज के लिए इसकी नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए जै हिंद जै बाराद कि इस और बाशी मैंटी अच्छ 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 कि अच्छ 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 कि अच्छ